कृशी कानून को वापस लेने की मांग पर अड़े हुए हैं और सरकार करें कोई बदलाफ नहीं होगा इसी मांग के साथ दिल्ली को जोडने वाले पांच हाइवे पर किसान धरना दे रहे हैं किसानों के कंट्रोल सेंटर सिंगू बॉर्डर हम आपको लिए चलते हैं वहां से देखिए कैसे किसान अपनी मांग को लेकर डटे हुए हैं कैसे किसानों के लिए लंगर भी चलाया जा रहा है हलाकि किसानों ने राशन लाने का दावा किया है लेकिन कई ऐसी संगते भी हैं जो किसानों तक खाना पहुँचा रही हैं इन किसानों को सरकार से बाचीत पर कितनी उमीद हैं और कैसे उस तड़क पर रह रहे हैं इसकी ग्राउंड रिपोर्ट समझिए ये रिपोर्ट इंडिया टीवी के समधाता जब दिन शर्माने तयार की है दिल्ली के सिंगू बॉर्टर पर किसानों को प्रदर्शन लगातार जारी है किसान सिंगू बॉर्टर पर अपना प्रदर्शन पिश्वे आठ दिनों से कर रहे हैं और अंधेरा होने के बाद कि आप तस्वीर यहां पर देखेंगे कि दिल्ली की संगतों द्वारा जो समान यहां पर भेजा जा रहा है उसी को लंगर के तौर पर जो किसान प्रदशनकारी है उनको यहां पर जो लंगर है वो चखाया जा रहा है आठवा दिन है आज और किसानों को खाने पीने की कोई कमी न हो इसको लेकर दिल्ली की संगत बढ़ चड़ कर आ गया रही है और हर किसी को जो सेवा करनी है वो यहां पर आकर सेवा कर रहा है और उसके बाद जो सेवा यहां पर की जा रही है उसी के जरीए लंगर का जो प्रबंध यहां पर किया गया और अब सभी किसान भाईयों को यहां पर जो लंगर है वो परोसा जा रहा है किसानों का साब तोर पर यही कहना है कि जब तक उनकी मांगे नहीं मानी जाएंगी जो तीनों कानून है क्रिशी कानून उसको रद नहीं किया जाएगा तब तक इसी तरीके से दिली के बॉर्डर्स का गिराफ जारी दाएगा साथ ही प्रदर्शन लगतार किसान करते रहेंगे लेकिन जिस तरीके से डिली की संगत सामने आ रही है सेवा कर रही है उसका असर यहां पर देखने को मिल रहा है जो किसान भाई है उनको यहां पर लंगर दिया जा रहा है उन लोगों से हम बात करते हैं जो लंगर यहां पर अभी तक लोगों ने अपने राशन इस्तमाल नहीं किया है जो संगतों द्वारा से वाट किया नहीं अभी निकिया जाट जो दोड़ जेडा रासना ही आफडा दे साथा बांदी ट्रालिंगाई पर आए तो दिली की संगत द्वारा सेवा की जा रही है और इसी तरीके से दिन के समय इसी जगा पर पदर्शन होता है बकाइदा मंच त्यार किया जाता है जिसमें किसान भाई अपर अपर विचार फ्रकट करते हैं लेकिन अंदेरा होने के बाद यहां पर लंगर परोसा जा रहा है और भारी संख्या में जो दिली की संगत है वो सामने आ रही है और किसान भाईों तक राशन पहुचाने का काम यहां पर किया जा रहा है मेरे पीछे अगर आप देखेंगे कि पूरी ट्रेक्टर ट्रॉलिया है इसमें भी किसान भाई रात पर अपनी रात गुजारते हैं सा जद लोटेंगे आगे देखें हमारा स्पेशल शो फकीर आसन